बिहार परधान सिक्षक की फॉर्म फिलब की प्रक्रिया प्रारम हो चुकी है सबसे पहले आप सभी अभ्यर्थियों को जो है रजिस्टेशन फॉर्म करना होगा इसके बाद रजिस्टेशन नंबर मिनने के बाद आप जो है अपना फॉर्म शमिट करेंगे तो इस वीडियो म जो है कॉमेंट कर रहे हैं कि फॉर्म फिलब करके बताई जाए तो इस वीडियो में पूरी अब्डेट आप लोग को प्रभाइड किया जा रहा है देख से बिहार परधान सिक्षक यानि की बिहार हेड़ टीचर भरती परिक्षा 2022 कंड़क्ट होने जा रही है बीपी एसी क माध्यम से तो आप सभी तमाम अब बहरतियों के तैयारी के लिए एक जियाम क्रैक करने के लिए चक्छू की बेस्ट बुक आ चुकी है जो की आपके सिलेबस के एकॉर्डिंग इस बुक को बनाई गई है शमान अध्यान यानि की जीके के कोशन यहाँ पर प्रवाइड किय है दिये गए है और दिये चिस कोर्श की जो अप्रशन दिये गए हैं बहु भी कल्पी प्रशन दिये गए हैं ब्याख्या के साथ हल करके आपको पुर्भाइड किया गया है साथ में शमान विज्ञान राष्ट्रिय अंतराष्ट्रिय महत्व की समसमय की घटनाए भारतिय राष्ट्रिय आंदोलन बिहार का योगदान इसमें उसके बाद भुगोल भारतिय राजस वेवस्था प्रारंभिक गनीत और मांसिक छमता परिक्षन से जुड़ी ही सारी सिलेबस के एकॉर्डिंग इस बुक का निर्मान किया गया है जो की है चक्छू की तो आप सभी तमाम अभ्यार्थी बिहार परधान शिक्चक भारति परिक्षा 2022 क्रैक करना चाहते हैं पास करना चाहते हैं तो इस बुक को आप जरूर पढ़ें मेरे कोशिंग में सभी अभ्यार्थी जो है इस बुक को पढ़ रहे हैं और आप सभी अभ्यार्थी को रेक्मेंट किया जा रहा है कि जरूर आप इस बुक को पढ़ें क्योंकि आपके सिलेबस के एकॉर्डिंग ही इस बुक को बनाए गया है जो की बिहार का ये shady section और concert के कोर्डेंग जो शिलेवा से उसके आधार पर शिकका निर्मान किया गया है तो इस रुब को आप टॉचें सकते हैं फप्लिकाइट से इहुआ ज्टोर से भी कर सकते हैं इसका लिंक जो है नीचे में को पढ़िए अगर आप बिशार परद 카메라 सिक्छक फास करना है परदान सिखक्राट बनना चाहते हैं लाइं इस बुकर जरूर आप पढ़िए कि यहां पर है कैंड़ीन फिर्स्टनेम तो अपना फिर्स नेम यहां पर इंटर करेंगे अगर नहीं है तो यहां गुंटर नेम आप इसमें इंटर करेंगे उसके वाद यहां पर मेंशन करना है हास्वेंड नेम अगर महिला कैंडिडेट है विवाहित है तो उनके लिए यह अप्लिकेवल होगा अगर आप नहीं है मेल है तो कोई दिकत नहीं है आप कुछ को बढ़ने की जोत नहीं है महिला वर्क के लिए है वहीं पर मदर्श नेम तो मा का नाम यहां बढ़ना है और यहां पर है डेट आप वर्थ तो आपका जो भी डेट आप वर्थ है वह आप डेट मंत और यहर के रुप में आप सेलेक्ट करके आप यहां पर मेंसन करेंगे उसके बाद आप मैरेड है अनमैरेड है या अधर है आप उसको आप सेलेक्ट करेंगे तो मैरे के लेट है तो मेlor पर तीक करेंगे फिमल वाले herश और ट्राशन्टर ऍट्रास संड्र पर किदिक करेंगे उसके बाद आधहार नंबर आपको क्या करना है इसमें फिलकरना है और उसके बाद देख सक्ते है आर यू ए ईज surrender ऑ Quindi क्या भारत की निवासी है तो इस पर टीक कर देना है already आर यू सूरे परवनानेंट रिज्टींट आफ बिहार तो आप यहाँ पर इस कर देना है आप बिहार के निवासी है तो आप इस पर इस करके टीक कर देंगे उसके बाद देख सकते हैं do you belong to any reserve category क्या आप reserve category से belong करते हैं अगर हाँ तो tick करेंगे इस पर अगर नहीं है तो आप छोड़ देंगे इस अगर हाँ तो आप category आप जरूर इसमें mention आप करेंगे उसके बाद देख सकते हैं फीड़ फाइटर वाले के लिए यहां पर option दिया गया अगर आप है तो इस पर टिक करेंगे नहीं था नो पर वहीं पर disability के लिए आप यहां पर टिक कर सकते हैं अगर हैं तो आप टिक करेंगे और उसके बाद किस चीज में disability है आपका visual में है अगर नहीं है तो नो पर रहेगा उसके बाद अपना correspondence आड्रेस आप इसमें मेंसन करेंगे यानि कि जो आपका पत्राचार का जो पता है जो आपका एड्रेस है आपको इसमें क्या करना है मेंसन करना है इस्टेट डिस्टिक और पीन इसमें इंटर आपको कर देना है परव क्या आप advertisement के दुबारा जो भी कैटरिया बताई गई है अगर fulfill करते हैं तो आप हाँ पर क्लिक करेंगे उसके बाद email id डालेंगे और get code पर क्लिक करने के बाद जैसे क्लिक करेंगे तो code आपको मिलेगी और इस code को इसमें डाल देना है फिर आप अपना mobile number इसमें इंटर करे देना है इसके बाद जो capture है वह capture code इसमें डालना है और final registration form पर क्या करना है क्लिक कर देना है उसके बाद आपका registration number आपको हो जाएगा registration complete होने के बाद user ID और password के माध्यम से आप अपने account पर login होने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं update your registration information और उसके बाद last में आपको payment कर देना है तो देख सकते हैं यहाँ पर update your registration information पर क्या करेंगे क्लिक करेंगे जैसे ही आपका detail जो है यहाँ पर दिखने लाएगा इसके बाद आपको क्या करना है payment पर क्लिक करना है और अपना payment submit करना है तो payment पर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं कि आपका detail यहाँ पर दिखने लगता है और यहाँ पर payment के लिए प्रोसीड यहां पर क्लिक करना है आपको जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहां पर आप से पेमेंट एसेप्ट किया जाएगा तो आप कैसे पेमेंट करना चाहते हैं नेट बेकिंग से भी कर सकते हैं डेविट कार्ड केड़िट कार्ड से भी कर सकते हैं आपको यहां पर देख सकते हैं रूपे कार्ड से भी कर सकते हैं और अधर कार्ड से भी आप डेपिट कार्ड से आप कर सकते हैं उसके बाद आपको परसीट पर किलिक करना है और परसीट पर किलिक करने के बात जो है आप अपने बैंक का पुरा डिटेल वगारा जो भी है वो और इयार आपको डालना है और सीवीवी को डालेंगे उसके बाद आप कंटीनिव पर किलिक करेंगे तो आपका पेमेंट हो जाएगा और पेमेंट होने के बाद फॉर्म फिल अपके लिए पूरी डिटेल आपकी खुलेगी तो उसमें आप जाकर पुढ़े फॉर्म को फिल आ करेंगे आप सब्सक्राइब कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं